वंदे मातरम। इस एपिसोड में आप सुनेंगे महान क्रांतिकारी देशभक्त ज्योतिर्नाथ मुखर्जी, यानी Bagha Jatin के साहसी जीवन पर आधारित व्याख्यान। प्रस्तुत करता है श्याम सरीन। प्रस्तुति है मातृवेदी संस्था की।
वंदे मातरम। मातृवेदी के दो सौ छियासीवें व्याख्यान में आपका स्वागत है, अभिनंदन है। बंगाल में यतीन्द्रनाथ के नाम से दो क्रांतिकारी प्रसिद्ध हुए। एक Jatindranath Mukherjee, जो 1915 के दौर में बालासोर के निकट पुलिस से मुठभेड़ में शहीद हुए, और दूसरे यतीन्द्रनाथ दास, जो उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर की बोरस्टल जेल में अनशन करके शहीद हुए। इन दोनों ही यतीन्द्र को बांग्ला प्रभाव से ज्योतिन या ज्योतिन्द्र कहा जाता रहा है। ज्योतिन्द्रनाथ मुखर्जी को ही Bagha Jatin कहा जाता है। जब ये 16-17 वर्ष के थे, तब कृष्णनगर के निकट कया ग्राम, जिसमें 1879 अठारह की 6 दिसंबर को इनका जन्म हुआ था, इस कया ग्राम में एक बाघ ने आतंक मचा रखा था। वह कोई बकरी या बछड़ा उठा के ले जाता और निकट के जंगल में भाग जाता। अब समस्या ये थी कि यदि शीघ्र ही इसके आतंक को समाप्त नहीं किया गया तो ये नरभक्षी बन जाएगा। कया ग्राम की एक दोपहर को वे अपने मामा के बेटे के साथ, जिसके पास एक बंदूक थी, वे भी अपने नाना से बंदूक मांग कर ले जा सकते थे, लेकिन तब उन्हें उस बाघ को मारने के अभियान में जाने की आज्ञा ना मिलती। इसलिए नेपाली लोग, जिसे भुजाली कहते हैं, जो कि एक तरह की कटार होती है, उसे ही लेकर वे चल दिए। गाँव वाले भी हांका लगाने के लिए साथ में चल दिए, ताकि शंख घड़ियाल कनस्तर बजा बजा कर बाघ को झाड़ियों से बाहर निकलने के लिए विवश किया जा सके। जंगल में एक झाड़ी के निकट जब ये लोग थे, तभी हांका के कारण बाघ उस झाड़ी से बाहर निकला। उस समय जतिन की निगाहें उस झाड़ी की ओर थी। क्रोधित बाघ की सीधी नजरें जब जतिन से मिली तो उसने जतिन पर आक्रमण कर दिया। उस समय उसके मामा के बेटे की बाघ की ओर पीठ थी। उसने तुरंत ही बाघ की दहाड़ को सुनकर उस पर गोली चलाई, लेकिन वह उसके माथे पर ना लगकर उसके सिर को छूकर निकल गई। इससे वह बाघ और क्रोधित होकर जतिन पर चढ़ बैठा।
ये दृश्य देखकर सारे ग्रामीण भाग खड़े हुए। साहसी, बलिष्ठ और आत्मबल से संपन्न किशोर वय के ज्योतिन ने निर्भय होकर बाघ की गर्दन अपनी बाईं भुजा में जकड़ ली और लगातार बिना रुके भुजाली से बाघ की गर्दन पर माथे पर प्रहार किए। बाघ ने भी जतिन के सिर पर और जांघों पर, टांगों पर पंजों से ज़बरदस्त प्रहार किए। ज्योतिन का ममेरा भाई विवश होकर मूक दर्शक बना रहा। उसे डर था कि ऐसी स्थिति में जबकि ज्योतिन और बाघ एक दूसरे से भिड़े हुए हैं, पल पल उनकी स्थिति इस भिड़ंत में बदल रही थी। यदि बाघ पर गोली चलाई तो वह कहीं ज्योतिन को ना लग जाए। इस धर्म संकट में उसने गोली नहीं चलाई। दस मिनट के इस भीषण संघर्ष के बाद बाघ और ज्योतिन दोनों ही निढाल होकर गिर पड़े। अब ग्रामीण लोग भी निकट आ गए। उन्होंने देखा कि बाघ तो मर गया है। अत्यधिक घायल ज्योतिन को उठाकर वे लोग गाँव ले गए। फिर उसकी मरहम पट्टी करके उन्हें तुरंत कलकत्ता पहुँचाया। वहाँ प्रसिद्ध सर्जन डॉक्टर सुरेश प्रसाद सर्वाधिकारी ने उनकी चिकित्सा की। ज्योतिन के सिर पर 300 घाव थे। टांगे तो इतनी अधिक जख्मी थीं कि लगता था कि ज्योतिन के प्राण रक्षा के लिए कहीं ने काटना ना पड़े। लेकिन फिर डॉक्टर सर्वाधिकारी ने इस साहसी किशोर में रुचि लेकर रात दिन जो उसकी सेवा की, फिर जतिन का ये जीवट कि मैं मरूँगा नहीं, आखिर उसकी हालत में सुधार होने लगा। छह महीने तक उसे बिस्तर पर पड़े रहना पड़ा, फिर अगले कुछ महीनों तक उसे बैसाखी के सहारे चलना पड़ा। फिर निरंतर अभ्यास और दृढ़ इच्छा शक्ति से अंततः उसने बैसाखी से भी मुक्ति पाई। उसका चलना, फिरना, दौड़ना सब सामान्य हो गया। अब ज्योतिंद्र नाथ मुखर्जी सबके लिए श्रद्धा के पात्र बन गए। सभी उन्हें Bagha Jatin कहने लगे। अब जरा Bagha Jatin के बचपन में झांकें, जब वे पाँच वर्ष के थे, तब उनके पिता उमेश चंद्र चल बसे। तब इनका पालन पोषण ननिहाल में हुआ। इनकी माता सरस्वती देवी बालक ज्योतिन को रामायण और महाभारत की कहानियाँ सुनाती, उनमें वीरता के भाव भरती, जन सेवा और सत्य कथन के महत्व को समझाती। प्राथमिक शिक्षा के बाद फिर आगे की पढ़ाई के लिए उन्हें कृष्णनगर आना पड़ा। उन्हें व्यायाम का बड़ा शौक था। इसके लिए उन्होंने निकट के कॉलेज में वहाँ के प्रिंसिपल से भेंट कर उनसे टूटी फूटी अंग्रेज़ी में अनुरोध किया। उनकी लगन देखकर उन्हें व्यायाम शिक्षक के पास भेज दिया। ये थे सुरेंद्रनाथ बंदोपाध्याय।
आखिर यहाँ उनकी ये इच्छा पूरी हुई, वे कुश्ती में भी पारंगत हो गए। कॉलेज के बड़े बड़े पहलवानों को वे पछाड़ने लगे। ज्योतिन में मानवीय गुणों का भी भरपूर समावेश था। एक बुढ़िया नदी किनारे भारी गट्ठर लिए खड़ी थी। कोई उसका सहयोग नहीं कर रहा था कि गट्ठर उसके सिर पर कोई रखवा दे। जब ज्योतिन ने ये गट्ठर उनके सिर पर रखवाने के लिए उठाया तो उन्हें लगा कि ये तो बहुत भारी है। फिर वह भारी गट्ठर खुद ही उठाकर उस बूढ़ी औरत के घर तक पहुँचा आए। एक बार सिलीगुड़ी के स्टेशन पर ट्रेन में बैठा बच्चा पानी के लिए रो रहा था। अब ट्रेन चलने वाली थी, इसलिए उसका पिता स्टेशन पर उतरकर पानी भरने नहीं जा रहा था। ज्योतिन से नहीं रह गया। दौड़कर उन्होंने ये पुनीत कार्य किया, लेकिन इस प्रयास में वे दो अंग्रेज़ आर्मी अफसरों से टकरा गए। इस पर वे गालियाँ देने लगे। पहले दौड़कर उन्होंने बच्चे को पानी का लोटा दिया, फिर गाली देने वाले इस फौजी अफसरों को उन्होंने सबक सिखाया। मामला अदालत तक जा पहुँचा, लेकिन फिर ये सोचकर कि अंग्रेज़ अफसर एक हिंदुस्तानी काले लड़के से पिट गए, इससे उनकी बदनामी होगी, उन्होंने में ये सोच करके मुकदमा वापस ले लिया। युवा लड़कियों की सम्मान रक्षा के लिए वे एक बार ट्रेन में आठ दस अंग्रेज़ों से भिड़ गए। अद्भुत साहस का प्रदर्शन करते हुए उन्होंने एक अनियंत्रित घोड़े की गर्दन के बाल पकड़कर उसकी गर्दन में लटक गए। इससे उस बेतहाशा भागते घोड़े को आखिर रुकना ही पड़ा। उसके मित्रों ने कहा कि तुमने क्यों व्यर्थ में अपनी जान जोखिम में डाली? तब उन्होंने कहा, इस बिगड़ैल घोड़े के उत्पात से जो लोग घायल होते जा रहे थे, उनकी पीड़ा मुझसे देखी नहीं गई। बचपन में एक बार बॉल से खेलते में कॉलेज की खिड़की का कांच टूट गया। प्रिंसिपल ने आकर जब सब बच्चों से पूछा तो कोई नहीं बोला। तब उन्होंने सब बच्चों पर एक एक रुपए का जुर्माना लगा दिया। ये अन्याय जतिन से बर्दाश्त नहीं हुआ। तब वे प्रिंसिपल से मिले और कहा, सर, कांच तो मुझसे टूटा है। तब फिर बच्चों पर जुर्माना क्यों? सजा देनी है तो मुझे दीजिए ना। ज्योतिन की इस सत्यवादिता से प्रिंसिपल प्रभावित हुए और उन्होंने ज्योतिन को कोई दंड नहीं दिया और सभी बच्चों का अर्थदंड क्षमा कर दिया। इसी तरह नदी में बाढ़ आने पर उन्होंने अपने साथियों को साथ लेकर राहत कार्यों में हाथ बढ़ाया था। वास्तव में ये माँ की शिक्षा का प्रभाव था, जिसके कारण ज्योतिन में साहस, सत्य और सेवा के गुणों का सुंदर समावेश था, अद्भुत संगम था। ज्योतिन ने जीवन निर्वाह के लिए पढ़ाई के साथ साथ आशुलिपि और टंकण सीखी, जिससे पहले उन्हें एक कंपनी में नौकरी मिली। अब आशुलिपि की परीक्षा पास करके एक आईसीएस अफसर विलर के अधीन शासकीय सेवा में आकर कार्य करने लगे। विलर राजस्व विभाग के भी सदस्य थे। ये प्रतिभाशाली अफसर ज्योतिन की कार्य कुशलता लगन और साहस से बहुत प्रभावित थे। यहाँ ज्योतिन ने देखा कि बड़े बड़े राजे महाराजे किस तरह एक अंग्रेज़ आईसीएस अफसर के सामने किस तरह दुम हिलाते हैं, घिघियाते हैं, आखिर क्यों? क्योंकि ये पराधीन है। इस पराधीनता को तो मिटाना ही होगा। अब उनमें राजनीतिक चेतना आने लगी। 1903 में अरविंद घोष जब जेल जाने से बचे, क्योंकि अदालत में उन पर अपराध प्रमाणित नहीं हो सका। ऐसी अवस्था में जतिन उनसे भेंट कर बड़े प्रभावित हुए। अरविंदो घोष अब फ्रांसीसी आधिपत्य वाली पौंडीचेरी, जिसे अब पुडुचेरी कहते हैं, में जाकर के योग ऋषि बन गए। उनके भाई वारेंद्र नाथ अपने साथियों सहित काला पानी की सजा के लिए भेज दिए गए। इससे क्रांतिकारी जगत में एक शून्य पैदा हो गया। अनुशीलन समिति का बड़ा नाम था, लेकिन इसमें जाने के बजाय ज्योतिन ने अपना दल बनाया और उसका नाम रखा बांधव समिति। ज्योतिन जहाँ विवेकानंद और फिर भगिनी निवेदिता से बड़े प्रभावित थे, वहीं खुदीराम बोस की शहादत और प्रफुल्ल चाकी के बलिदान ने उन्हें उद्वेलित कर दिया। इसलिए प्रफुल्ल चाकी के बलिदान के लिए उत्तरदायी नंदलाल बनर्जी को जहाँ उन्होंने प्राणदंड दिया, वहीं एक नारी का शील भंग करने वाले खुफिया विभाग के डीएसपी मिस्टर शमसुल आलम की 24 जनवरी 1910 को उन्होंने जीवन लीला समाप्त कर दी। तीन दिन बाद उन्हें पकड़ लिया गया, लेकिन उनके विरुद्ध कोई साक्ष्य नहीं मिला, इसलिए वे छोड़ दिए गए। हाँ, इतना ज़रूर हुआ कि उनकी सरकारी नौकरी खत्म कर दी गई।
बांधव समिति को अपनी क्रांतिकारी गतिविधियाँ संचालित करने के लिए धन की बड़ी आवश्यकता थी। इसके लिए उन्होंने गार्डन रीच और बेलिया घाट डकैतियाँ डाली, जिससे उन्हें चालीस हज़ार रुपए मिले। कलकत्ता की रोडा कंपनी, जो विदेशों से हथियार मंगवाने का व्यापार करती थी, उसमें इनका एक साथी वहाँ सर्विस करता था, जो हथियारों से भरी बैलगाड़ियों में से एक बैलगाड़ी भगा ले जाने में सफल रहा। सात में से एक बैलगाड़ी आ जाने से क्रांतिकारी दल को बड़ा बल मिला। इससे इन्हें पचास माउजर पिस्तौलें, जिन्हें राइफल में भी परिवर्तित करने की व्यवस्था थी, और चालीस हज़ार कारतूस इनके हाथ लगे। ज्योतिन के दल ने जर्मनी से भी हथियार और धनराशि प्राप्त करने की कोशिश की। इसमें इनके एक साथी जो विदेश चले गए और एम एन रॉय के नाम से विख्यात हुए, यानी कि मानवेंद्र नाथ रॉय। एम एन राय के नाम से ये विख्यात हुए, काफ़ी मशहूर हुए। उनके प्रयास तब व्यर्थ हो गए जब जर्मनी के जहाज़ पकड़ लिए गए। 24 फरवरी 1915 को बेलिया घाट डकैती के दो दिन बाद जब ज्योतिन चित्तप्रिय और उनके साथी एक मकान में बैठे अपनी पिस्तौलों की सफ़ाई कर रहे थे तो अचानक एक सिपाही नीरद हलदर वहाँ आ गया, बोला, अरे, ज्योतिन बाबू, आप यहाँ? ज्योतिन ने चित्तप्रिय से कहा, शूट हिम। उसे मरा जानकर ये क्रांतिकारी वहाँ से चल दिए, लेकिन वह सिपाही मरने से पहले ये बयान दे गया कि मुझे ज्योतिन ने मारा है। अब कलकत्ता में रहना इनके लिए मुश्किल हो गया। इसलिए दूर बालेश्वर के जंगलों में ज्योतिन अपने पाँच साथियों के साथ चले जा रहे थे। भूखे, प्यासे, निद्रा से बोझिल, पीछे गाँव वाले लगातार पीछा कर रहे थे। बस उन्होंने सुन रखा था कि कुछ जर्मन आए हैं। उन्हें ये पता नहीं था कि जर्मन भी अंग्रेज़ों की तरह गौर वर्ण के होते हैं, गोरे होते हैं। बस जर्मनों की उन दिनों चर्चा थी, इसलिए ग्रामीणों को लगा कि जंगलों में प्रवेश कर रहे ये लोग जर्मन ही हैं। उन्हें तो बस ये लगा कि यदि इन्हें पकड़वा दिया जाए तो उन्हें कुछ इनाम मिल जाएगा। कैसी विडंबना थी कि जिस देश की आज़ादी के लिए ज्योतिन और उनके साथी लड़ रहे थे, उसी देश के गाँव वाले उन्हें पकड़वाने के लिए उनका पीछा कर रहे थे।
इसलिए वे इनका पीछा करते करते पुलिस को भी सूचना देते जाते थे। फलस्वरूप उस क्षेत्र की पुलिस के साथ साथ कलकत्ता से भी, जिसे आप कोलकाता कहते हैं, पुलिस का भारी फोर्स आ गया। डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट मिस्टर किल्बी के नेतृत्व ने उनके अधीन सौ घुड़सवार पुलिस जवानों ने जंगल को घेर लिया। सौ से भी ज़्यादा थे ये लोग। इतनी बड़ी पुलिस फोर्स के साथ भूखे प्यासे पाँच क्रांतिकारी, जिनके पास गोलियाँ भी अधिक नहीं थीं, कब तक लड़ते? एक गोली चित्तप्रिय को लगी तो वह तड़पने लगा। उसका सिर ज्योतिन ने अपनी गोद में रख लिया। इतने में घायल ज्योतिन को भी पेट में गोली लगी जो उनके आर पार हो गई। अब उन्हें लगा कि मेरा प्राणांत निश्चित है, इसलिए इन साथी युवकों को व्यर्थ में मरवाना उचित नहीं। तब उन्होंने घायल ज्योतिष पॉल, यानी कि आतीश मनोरंजन और नीरेंद्र को आदेश दिया कि सफ़ेद चादर फहराकर आत्मसमर्पण का, लड़ाई बंद करने का संकेत करो। ऐसा करने पर वहाँ चारों ओर से पुलिस दल आ गया, उन्हें घेर लिया गया। ज्योतिन गोली की जलन से पानी पानी मांग रहे थे। तब उनके एक साथी ने नाले से चादर भिगोकर उनके मुँह में बूंद बूंद पानी डाली। ये दृश्य देखकर एक पुलिसमैन भी द्रवित हो गया। वह नाले से अपने टोप में पानी भर लाया और ज्योतिन के मुँह में डालने लगा। अब ज्योतिन को थोड़ा थोड़ा होश आया। उसने देखा, अरे किल्बी साहब, आप भी आए हैं। हमें नहीं पता था कि आप हैं। हमारे कारण आपको कष्ट हुआ, बुरा न मानिएगा। ऐसी शिष्टता, विनम्रता देखकर मिस्टर किल्बी बहुत प्रभावित हुए। ज्योतिन ने उनसे कहा, इन बच्चों का कोई दोष नहीं। ये तो मेरे कहने से इस अभियान में मेरे साथ आए थे, इसलिए इन्हें परेशान न किया जाए। सारा दोष मैं अपने सिर लेता हूँ। तब किल्बी साहब के आदेश से तीन खटिया वहाँ लाई गईं। एक पर चित्तप्रिय का शव रखा गया, दूसरे पर मरणासन ज्योतिन और तीसरी खटिया पर घायल ज्योतिष पाल को लिटाया गया। मनोरंजन और नरेंद्र उनके पीछे पीछे पैदल गए। क्रांतिकारी इतिहास में यह घटना 1915 के 9 सितंबर की है।
अगले दिन ज्योतिन ने हॉस्पिटल में अपने जीवन की अंतिम सांस ली। मनोरंजन और नरेंद्र को मुकदमा चलाकर फांसी दे दी गई। ज्योतिषपाल यानी कि अतीश को आजन्म कारावास दिया गया, जहाँ जेल में यातनाओं से वे मर गए। Bagha Jatin, जिनका कि सन 1900 में इंदुबाला के साथ विवाह हुआ था, अब उनकी पत्नी इंदुबाला, उन्हें 12 वर्षों तक ये पता नहीं चला कि उनके पति शहीद हो गए हैं। जब पता चला तब उन्होंने कुश की प्रतिमा बनाकर पति का अंतिम संस्कार किया और फिर उस दिन से विधवा वेश धारण किया। विकट से विकट परिस्थितियों में भी कभी धैर्य न खोने वाले Bagha Jatin की अंग्रेजों से लड़ते लड़ते मारे जाने की साध आखिर पूरी हुई थी। क्रांतिकारी जगत में संगठन की दृष्टि से इनका नाम रास बिहारी बोस, शचीन्द्रनाथ सान्याल, मास्टरदा यानी कि सूर्य सेन और चंद्रशेखर आजाद जैसे महान क्रांतिकारियों के साथ लिया जाता है। Bagha Jatin को और उनके साथियों को शत शत नमन। जय हिंद।
अभी आप सुन रहे थे महान क्रांतिकारी Jatindranath Mukherjee पर आधारित मातृवेदी संस्था का दो सौ छियासीवां व्याख्यान। हमारा संदर्भ ग्रंथ नई दिल्ली के समय प्रकाशन द्वारा प्रकाशित मन्मथ नाथ गुप्त द्वारा लिखित हमारे जुझारू क्रांतिकारी। इसी के साथ नई दिल्ली के प्रभात प्रकाशन के क्रांतिकारी कोश खंड दो, लेखक श्री कृष्ण सरल। हम आप सभी के आभारी हैं। जय हिंद।